हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं सचिन, मनीषा और सुमित महल की लेटेस्ट अपडेट। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूले इस वीडियो के बारे में। दोस्तों प्लीज़ मेरी फिर से एक बार रिक्वेस्ट है, आप आते हो वीडियो देखते हो लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपके लिए बहुत ही सिंसियर और ट्रस्टवर्दी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पर लेकर आऊँगा हमेशा के लिए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको लेटेस्ट अपडेट दे सकें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आपको बता दें कि कल रात को मैंने यहाँ पर एक वीडियो डाला था जिसमें बहुत सारे मुझे क्वेश्चंस यहाँ पर भेजे गए थे, जिसके रिप्लाई मुझे सुमित जी ने दिए और वही चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की। दोस्तों मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि जो जितने भी आपके क्वेश्चंस है, क्वेरीज है सब सुमित जी से रिलेटेड, वो मुझे आप भेजिए, मैं वो सामने आप फॉरवर्ड करूंगा सुमित जी को और जो भी रिप्लाई आएगा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो आपको बता दें कल रात के वीडियो में भी बहुत सारी ऐसी क्वेरीज आई, उसमें से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन था, जो मुझे ऐसा लगता था कि सुमित जी कंफर्टेबल होंगे देने के लिए, और वही सवाल मैं आपका सुमित जी तक लेकर गया। कल रात को मैंने उनको ये सवाल लिखा था और आज उन्होंने मुझे उसका जवाब भी दिया है। तो दोस्तों ये सारे सवाल जवाब मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगा। साथ ही यहाँ पर सचिन को लेकर भी मैंने उनसे कुछ सवाल पूछे थे और उनका भी जवाब यहाँ पर सुमित जी ने बहुत ही क्लैरिटी से दिया है। साथ ही आपको ये भी बता दूँ कि अब एक या दो तीन दिन में बस यहाँ पर सुमित जी अपनी कम्युनिटी भी पोस्ट करने वाले हैं, तो आप बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर एक्साइटेड होंगे ये इन्फॉर्मेशन के लिए। लेकिन उससे पहले जो भी इन्फॉर्मेशन देनी थी वो उन्होंने वहाँ पर मुझे दे दी। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा वॉच करें ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिले। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले यहाँ पर जब कल मैंने वीडियो यहाँ पर पोस्ट किया था तो यहाँ पर कुछ लोगों ने सवाल पूछे कि सर अगर वाकई सुमित महल जी की और नेहा तिवारी की सगाई टूट गई है तो फिर आप उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन यहाँ पर रखना, क्योंकि अब रिश्ता यहाँ पर रहा ही नहीं, उनका रिश्ता तो अब रह ही नहीं गया, तो फिर ये सगाई की जो मेमोरीज हैं वो रख के क्या मतलब है, वो रखकर क्या मतलब है। अगर वो चाहे तो ये इंफॉर्मेशन प्राइवेट भी कर सकते हैं, तो फिर यहाँ पर पब्लिक क्यों की हुई है, क्यों वो वीडियोस यहाँ पर ये लोग डिलीट नहीं करते। दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पर जितनी भी कंट्रोवर्सी यहाँ पर चालू है उसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल कोई विलन का है तो वो है सचिन का।
आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। और अब तक यहाँ पर सचिन जो है वो जगत दीदी का पीछा छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, वो भी मैं आपको बता दूँ। वो कैसे, दरअसल एक कम्युनिटी पोस्ट की थी मैंने अपने पिछले वीडियो में, वहाँ पर दिखाई भी, आप जाकर देख सकते हैं मेरे प्रीवियस वीडियो में कि एक कम्युनिटी यहाँ पर उन्होंने पोस्ट की थी कि मेरा कलेजा फट रहा है, मुझे यहाँ पर दुख में भी खुश होना पड़ रहा है। जब उनकी मम्मी ने मनीषा को, मनीषा के लिए बोला अपने बेटे को कि भाई I love you बोल दो अपनी बीवी को, जब सारे क्रिएटर्स आए हुए थे तो दोस्तों उन्होंने ये तक नहीं बोला। तो हम क्या समझे इन सारी बातों का, हम क्या मतलब समझे कि कोई इंसान अपनी वाइफ को अगर ये भी नहीं कह सकता तो क्या प्यार है, फिर दूसरी बार यहाँ पर शादी करने का क्या मतलब है। आज भी हमने यहाँ पर देखा मनीषा का व्लॉग आया तो मनीषा ने यहाँ पर कहा कि भाई अब मेरी खुशियों को यहाँ पर नज़र ना लगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो इंसान अब तक तैयार ही नहीं है मनीषा को एक्सेप्ट करने के लिए। वो वो कहते हैं ना कि रोमियो की तरह यहाँ पर एक अपने कमरे में जाकर सारे क्रिएटर्स के इतने सारे मेहमान आए हुए हैं तो भाई वहाँ पर एक कम्युनिटी पोस्ट करता है इस तरह की, जो यहाँ पर करने के बाद ये डिलीट कर दी जाती है। आपने इतना कुछ किया फिर भी आपको थोड़ी सी शर्म नहीं आई। उस जगत दीदी ने आपको बोल दिया कि भाई तुम खुश हो ना, कलेजा फटा नहीं तुम्हारा, ये सारी चीज़ें मेरे लिए कर कर। अब ये सारी चीज़ें मुझे ऐसा लगता है आंसू बर्दाश्त नहीं हुए सचिन से, ये सारे आंसू यहाँ पर बर्दाश्त नहीं हुए, इस वजह से उन्होंने एक कम्युनिटी पोस्ट कर दी। अरे आप एक ही कश्ती में दोनों पैर यहाँ पर रखोगे, दो कश्तियों में यहाँ पर पैर रखोगे तो भाई कैसे चलेगा, मुझे बताओ ना। ठीक है, अब यहाँ पर जो भी है, लेकिन सचिन, मैंने यहाँ पर ये भी पूछा अब सुमित महल जी से कि भाई आप सचिन को कब से जानते हो, क्योंकि इस इंसान ने आप दोनों की यहाँ पर ज़िंदगी ख़राब कर दी, तो ये सवाल तो पूछना बनता है। काफ़ी ऑडियंस ने मुझे कहा था, तो इस पर उन्होंने मुझे ये जवाब दिया कि भाई मैं पहले से नहीं जानता था। जब यहाँ पे सचिन भाई जब मैसूर ट्रिप पर गए थे ना, तब मुझे नेहा ने सिर्फ सचिन का नंबर दिया था और तब से मैं, मैं उसके कांटेक्ट में हूँ, उससे पहले मैं नहीं जानता था। तो ये बात यहाँ पर सामने आई है। चलिए अब आगे यहाँ पर बात करते हैं कि जो ऑडियंस के कल सवाल आए थे उन पर यहाँ पर सुमित जी ने क्या जवाब दिया है। तो दोस्तों बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आपके ही कुछ लोगों के सवाल हैं। अब सबसे पहले मैंने यहाँ पर सुमित जी से पूछा, सुमित जी आपने कुछ रिएक्शन चैनल वालों को जवाब दिया है कि ये जो सगाई है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ही टूटी है, तो क्या ये सच है?
क्योंकि ये जानना वापस से रिकन्फर्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि भाई क्या आप दोनों की मर्ज़ी से ये सगाई टूटी है, क्योंकि दीदी जी ने तो रिस्पेक्ट ही ख़त्म कर दिया है यहाँ पर सुमित जी का। तो यहाँ पर मुझे पूछना बहुत ज़्यादा कंपलसरी था क्यों भाई आखिर दीदी को किस बात का गुस्सा है, दीदी को किस बात का गुस्सा है। तो यहाँ पर जब उनका रिप्लाई आया कि भाई म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ही ये सगाई यहाँ पर टूटी है, तो यहाँ पर हमें पक्का यकीन हो गया कि भाई इस चीज़ में यहाँ पर कोई दो राय और कोई शक नहीं है। फिर मैंने उनसे अगला सवाल पूछा। अब <clears throat> अब जो सवाल मैंने उनसे पूछा, अब जो सवाल मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ, ट्रस्ट मी ये मेरा नहीं है लेकिन ऑडियंस का सवाल है कि बहुत सारे लोग पूछना चाहते हैं कि अगर ये सगाई टूट चुकी है तो फिर अपने अकाउंट से वीडियो डिलीट क्यों नहीं किए, ना आपने ना नेहा जी ने डिलीट किए हैं। तो दोस्तों इसका जवाब उन्होंने साथ में ही दिया। पहले कुछ और सवाल है वो भी मैं साथ में आपको बता दूं, फिर इसके बाद मैं आपको जवाब देता हूं। उसके बाद मैंने उनसे पूछा, ऑडियंस पूछ रही है कि आप कम्युनिटी पोस्ट कब करेंगे, क्योंकि आपको बता दूं उन्होंने यहाँ पर कमिटमेंट की थी। ये सारे उन्होंने सवालों के जवाब हमें तो दिए हैं, लेकिन उनका एक कम्युनिटी पोस्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोग यहाँ पर असमंजस में हैं कि भाई आखिर हो क्या रहा है, कौन सच बोल रहा है, नेहा सच बोल रही है कि भाई सुमित जी सच बोल रहे हैं आखिर, या कोई और सच बोल रहा है, सच कौन बोल रहा है। तो इसकी वजह से यहाँ पर जब वो खुद कम्युनिटी पोस्ट करेंगे तो सारा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फिर उसके बाद मैंने उनसे पूछा, सर <clears throat> social media पर आपके साइलेंस की वजह से बहुत सारी एम्बिग्यूटी यहाँ पर क्रिएट हो रही है, मतलब बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही है, क्योंकि लोग अपने ही अटकलें लगा रहे हैं, कोई क्या बोल रहा है, कोई क्या बोल रहा है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, इन्होंने यहाँ पर पैसों के लिए शादी की है, कोई बोलता है नहीं नहीं उनके पास तो बहुत पैसा है, इनके पास तो पहले से ही चैनल थे, ये विदाउट फेस थे पहले चैनल पे, अब फेस के साथ आए हैं। तो यहाँ पर इसलिए मैंने उनको पूछा कि भाई social media पर आपकी साइलेंस की वजह से बहुत ज़्यादा एम्बिग्यूटी यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट कर की जा रही है। उसके बाद मैंने एक और सवाल किया, सर वीडियोस पर जवाब ज़रूर देना, waiting for your early reply. मैंने यही बोला उनको कि भाई इस वीडियो पर जो मैंने सवाल पूछा था कि भाई आपने डिलीट क्यों नहीं किए, इसके ऊपर मुझे जवाब ज़रूर देना, क्योंकि ऑडियंस कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ईगर है ये जवाब सुनने के लिए। उसके बाद उन्होंने मुझे जवाब दिया कि भाई जल्द ही रिप्लाई आ जाएगा, थोड़ा सा वेट करो, क्योंकि 2-3 महीने से मेरा ऑफलाइन काम यहाँ पर पेंडिंग पड़ा है और वो जैसे ही हो जाएगा मैं यहाँ पर जल्द ही रिप्लाई दे दूंगा। की वीडियो में बस इतना ही।